हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका गो फॉर प्रेप की इस नई क्लास में और आज हम मैथिली शरण गुप्त के जीवन परिचय के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम मैथिली शरण गुप्त की जीवनी, उनका साहित्यिक परिचय एवं उनकी रचनाओं आदि के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, राष्ट्रकवि के नाम से विख्यात मैथिली शरण गुप्त का जन्म चिरगांव जिला झांसी में 3 अगस्त सन अठारह ईस्वी को हुआ था। उनका जन्म चिरगांव झांसी जिले में हुआ था और वह आधुनिक काल के कवियों में सर्वाधिक लोकप्रिय कवि हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है कि गुप्त जी किस काल से संबंधित हैं, तो उसका उत्तर होगा आधुनिक काल से। दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त को साहित्य जगत में दद्दा के नाम से संबोधित किया जाता है। उनकी जयंती तीन अगस्त को हर वर्ष कवि दिवस के रूप में मनाई जाती है। दोस्तों, इनके पिता का नाम रामचरण था, जो कि राम भक्त एवं काव्य प्रेमी थे। आपके काव्य प्रेम की छाया का प्रभाव गुप्त जी के जीवन पर भी पड़ा, अर्थात जो काव्य प्रेम इनके पिता का था उसकी छाया मैथिली शरण गुप्त के ऊपर भी दिखाई पड़ती है। दोस्तों, कालांतर में गुप्त जी महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपर्क में आए और महावीर प्रसाद जी को अपना गुरु मानने लगे। दोस्तों, ये प्रश्न अगर आपसे पूछा जाए कि मैथिली शरण गुप्त के गुरु का नाम क्या है, तो इसका उत्तर होगा महावीर प्रसाद द्विवेदी। दोस्तों, मैथिली शरण गुप्त ने भारत भारती नामक काव्य ग्रंथ की रचना की, जिसका श्रेय आपके गुरु द्विवेदी जी को जाता है। इस काव्य ग्रंथ में गुप्त जी ने युवाओं को देश प्रेम का संदेश दिया था। दोस्तों, ये प्रश्न कई बारी पूछा जाता है कि भारत भारती किसकी रचना है, तो इसका उत्तर होगा मैथिली शरण गुप्त ने। दोस्तों, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के स्वतंत्रता आंदोलन में भी गुप्त जी ने हिस्सा लिया था और इनकी लगभग समस्त रचनाएं देश प्रेम, समाज सुधार जैसे मुद्दों पर ही केंद्रित हैं और इन्हीं विषयों पर लिखने के कारण ही आपको राष्ट्रकवि कहा जाता है। तो अगर आपसे ये प्रश्न पूछा जाए कि राष्ट्रकवि किसे कहा जाता है, तो इसका उत्तर होगा मैथिली शरण गुप्त। दोस्तों, गुप्त जी को आगरा और इलाहाबाद विश्वविद्यालय ने डीलिट की मानद उपाधि से सम्मानित किया है। भारत सरकार ने इन्हें सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में पद्म भूषण की उपाधि से अलंकृत किया। इसके अतिरिक्त गुप्त जी दो बार राज्यसभा के सदस्य भी मनोनीत हुए थे। दोस्तों, काव्य साधना करते हुए मैथिली शरण गुप्त की मृत्यु 12 दिसंबर उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी को हुई थी। चलिए दोस्तों, गुप्त जी के साहित्यिक परिचय की जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों, गुप्त जी के लेखन काल के प्रारंभिक दौर में इनकी रचनाएं कोलकाता से प्रकाशित पत्रिका वैश्योपकारक में प्रकाशित होती थी। इसके बाद इनकी रचनाएं सरस्वती पत्रिका में भी प्रकाशित होने लगी। इनकी प्रथम पुस्तक रंग में भंग का प्रकाशन सन 1909 में हुआ था। हिंदी साहित्य जगत को गुप्त जी ने साकेत नामक महाकाव्य दिया है। दोस्तों, ये प्रश्न बहुत बारी पूछा जाता है कि साकेत नामक महाकाव्य किसकी रचना है, तो इसका उत्तर होगा मैथिली शरण गुप्त, जिसके लिए यह संसार सदैव आपका ऋणी रहेगा।
गुप्त जी ने अनेकों कविताओं एवं कृतियों का सृजन किया, जिससे हिंदी साहित्य जगत विस्मित रह गया। दोस्तों, खड़ी बोली के विकास में गुप्त जी का योगदान अविस्मरणीय रहेगा। उनकी ज़्यादातर कविताएँ हमें रामायण, महाभारत और बुद्ध के समय की दिखाई देती हैं और साथ ही साथ उस समय के प्रसिद्ध इंसानों का चित्रण भी हमें उनकी कविताओं में दिखाई देता है। अर्थात जो उनकी कविताएँ होती थी वो रामायण, महाभारत और बुद्ध काल से प्रेरित होती थी। उनके प्रसिद्ध कार्य साकेत में हमें रामायण के लक्ष्मण की पत्नी उर्मिला का वर्णन भी दिखाई देता है। साथ ही साथ उनकी दूसरी रचना जैसे यशोधरा में हमें गौतम बुद्ध की पत्नी यशोधरा का वर्णन दिखाई देता है। चलिए दोस्तों, गुप्त जी की प्रमुख कृतियों के बारे में जानते हैं। दोस्तों, उनके जो महाकाव्य हैं वो हैं साकेत और यशोधरा। गुप्त जी के खंड काव्य में जयद्रथ वध, भारत भारती, पंचवटी, द्वापर, सिद्धराज, नहुस, अंजलि और अर्घ्य, अजित, अर्जन और विसर्जन, काबा और करबला, किसान, कुणाल गीत, गुरु तेग बहादुर, गुरुकुल, जय भारत, झंकार, पृथ्वीपुत्र, मेघनाद वध हैं। दोस्तों, अगर नाटक की बात करें तो रंग में भंग, राजा और प्रजा, वन वैभव, विकट भट्ट, वैतालिक, शक्ति, सैरंध्री, स्वदेश संगीत, हिडिंबा, हिंदू हैं। दोस्तों, गुप्त जी की कुछ अनुदीत रचनाएँ हैं वीरांगना, स्वप्न वासवदत्ता, रत्नावली, रुबाइयात, उमर खय्याम। चलिए दोस्तों, गुप्त जी की काव्यगत विशेषताओं की जानकारी प्राप्त करते हैं। दोस्तों, गुप्त जी के काव्य में राष्ट्रीयता और गांधीवाद की प्रधानता है। इसमें भारत के गौरवमय अतीत के इतिहास और भारतीय संस्कृति की महत्ता का ओजपूर्ण वर्णन किया गया है। इन्होंने अपने काव्य में पारिवारिक जीवन को भी यथोचित महत्ता प्रदान की है, अर्थात पारिवारिक जीवन के बारे में भी उन्होंने लिखा है और नारी मात्र को विशेष महत्व प्रदान किया है। गुप्त जी ने प्रबंध काव्य तथा मुक्तक काव्य दोनों की रचना की है। शब्द शक्तियों तथा अलंकारों के सक्षम प्रयोग के साथ साथ मुहावरों का भी प्रयोग उन्होंने किया है, अर्थात वो अलंकार और मुहावरों का प्रयोग किया है और उन्होंने प्रबंध काव्य एवं मुक्तक काव्य दोनों में रचनाएं की हैं। आइए दोस्तों जानते हैं कि हिंदी साहित्य में गुप्त जी का क्या स्थान है। दोस्तों, अपनी हिम्मत से, अपनी ताकत से और अपने संघर्ष के बल पर जीवन में यश सफलता अर्जित करने वाले वे एक सर्वप्रिय कवि थे। मित्रों, पाठकों, स्वतंत्रता सेनानियों से लेकर आम नेताओं और आम जनता तक उनकी कविता एवं उनकी प्रेरणा की पैठ रही। साहित्य और स्वतंत्रता संघर्ष दोनों के इतिहास में उनकी कीर्ति अमर है। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम I S S S C bank से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी आपको जल्द से जल्द मिल सके। इसके अलावा गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटेटिव एग्जाम से संबंधित किसी भी जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट www.go4prep.com visit कर सकते हैं। Thanks for watching this video.